विद्यार्थी मित्रो स्री ज्ञ्यानमंजरी मोडन स्कूल सी होर नी ई-learning युटूब चेनल मा आपनू स्वागत छे तोरण बार कोमर्स, विशेवानिज्य पत्रव्यवार अने सेक्रेटरियल प्रेक्टिस SPCC विशेईना गया लेक्चर मा आपने CC नू बिजू युणिट पूरू करियो हतु, हवे आ विशेई तरफ आपने आगलवधिये CC नू त्रिजू युणिट से आंतर विभागिय औने कर्मचारी विश्यक पत्रव्यवार अत्यार सुधी आपने बे प्रकार ना पत्रव्यवार जोया, एक बेंक ने लगतो पत्रव्यवार अने बिजो, सरकारी संस्थाओ, जाहेर सेवाओ, अने वहवटी कारियो माटेना पत्रव्यवारो हवे त्रिजा प्रकार छे पत्रव्यवार ना आंतर विभागिय औने कर्मचारी विश्यक पत्रव्यवार तो आ पत्र व्यहवार मां आपने अंतर विभागी ये पत्र व्यहवार ने सामान्य समझ मेलावशू ते पत्र व्यहवार ने जरुरिया जोईशू पछी तेमा नोटिस आवे ए नोटिस नो अर्थ नोटिस ना हेतु परिपत्र नो अर्थ, परिपत्र ना कारियो, परिपत्र ना लक्षणो, तेमज, नोटीस अने परिपत्र वच्चे नो तफावत, नमुना ना केटलाक पत्रो, मेमो नो अर्थ, मेमो नी लक्षण इकताओ, अने तेना केटलाक नमुना ना पत्रो पाण, जो इश्यू साथे साथे बिजो जे बाग छे कर्मचारी विश्यक पत्र विहवार, तो तेनी प्रस्तावना परती नो अर्थ, परती अंगे नमुनानो पत्र, नियुकती नो अर्थ, नियुकती अंगे ना पत्रमा समावाती विगतो तेमज नियुक्ती अंगे नमुनानो पत्र, बढ़ती नो अर्थ, बढ़ती ना कारणो, बढ़ती अंगे नमुनानो पत्र, बदली नो अर्थ, बदली ना हेतुओ, बदली अंगे नमुनाना पत्र, अपकर्ष नो अर्थ, अपकर्ष अंगे ना संजोगो, अपकर्ष अंगे नमुनानो पत्र नोक्रीनी समाप्ती अने नोक्रीनी समाप्ती अंगे नमुनाना पत्रो तो जो विद्यार्थी मित्रो आ पत्रो एवा छे कि जे तमने भविष्य मा तमारा भविष्य ना नोक्रिना संजोगो मा छे ए आ पत्र विहवार उप्योगी साबित्थाई शके तेवा तो आ पत्र विहवार अंगे आपने विश्त्रूत माहीती मेलविए सव प्रथम छे आंतर विभागी या पत्रव्यहवार तो आंतर विभागी या पत्रव्यहवार एट लेशूं कोने कही शकाय आंतर विभागी या पत्रव्यहवार तेनी अंगेनी समझ मेलवे प्रस्तावना सतत परिवर्तनशील अने हरिफाई युक्त दंदाकिय जगतमा तंधानी प्रगती तेमा जिसफ़ संजालन माटे मोटी व्यापारी पेडी के संसाये पोताना जुदा जुदा विभागो साथे संक्लाएला रहवू पड़े छे आ विभागों वच्चे पत्र विहवार जरूरी बने छे ब्राबर तो आंतर विभागी ये पत्र कोने गेवाये तो आपने दाखला तरीके जोई लईए के रेलवे विभाग छे तो ए रेलवे विभाग केंद्रा सरकार्णों छे ब्राबर परन्तु एना घणा बदा जुदा जुदा खाताओ हशे पछी अपना देशनू अर्थ तंत्र जोई लईए बंधारन जोई लईए ब्राबर तो एना पण जुदा जुदा विभागों छे केंद्रा सरकार छे एना वती जुदा जुदा राज्यनी सरकार निमवा मा आवे छे ए सरकार ने पाछा जुदा जुदा खाताओ सोफवा मा आवे छे कोई एक वियक्ती द्वारा के एक विभाग द्वारा छे समग्र संचालन थतू नथी तेनी नीचे काम करता घणा बधा जुदा जुदा तेना पेटा विभागो होई छे तो एक बधा जेक बिजा साथे संक्ड़ा एला रहे इमाटे पत्रव्यवार थतो होई छे एने आंतर विभागी या पत्रव्यवार केहवाई तो एना तंद्रा के एक कमनी द्रष्टी ए जो है तो कोई पण कम्पनी छे एनी जुदी-जुदी ब्रांज होई तेनी जुदी-जुदी शाखावो होई अलग-अलग स्थडो उपर अलग-अलग शेहरो मा बराबर एना जुदा विभागो होई छे तो ए बद्धाज एक बिजा साथे एनू मुख्या लई अलग होई, मुख्या मत्थक एनू एक स्थड़े नकी होई, अने एना वत्ती काम करती जुदी जुदी संस्तावो छे, एना विभागो छे, ए पण अलग-अलग स्थड़े जोवा मलता होई छे तो एमना वच्चे जारे पत्रव्यहवार थाई, त्यारे तेने आंतर विभागी या पत्रव्यहवार कहे, आवो पत्रव्यहवार मूटे भागे जुदा जुदा विभागो वच्चे, अथवा तेमना विवीध होद्धा धरावता अधिकारियो वच्चे थतो होई छे आम धन्दा की या पेडी नी वड़ी कचेरी थी शाखाओने तथा शाखाओ थी वड़ी कचेरी वच्चे थता पत्रव्यवार ने आंतर विभागी या पत्रव्यवार केहवा मा आवे छे तेने संसागत पत्रव यहवार पन कही शकाई आ पत्रव यहवार नोटीस परिपत्र के मेमो स्वरुप मां होई छे एक मार्क मां पूछाई शके तेवो सवाल बराबर के अंतर विभागी यह पत्र छे कया कया स्वरुप मां जोवा मलतो होई छे तो अंतर विभागी या पत्र वियहवार छे ए नोटीस, परिपत्र के मेमोना स्वरुपुमा जोवा मले छे अने अंतर विभागी या पत्र वियहवार कोने केवाई तो वडी कचेरी थी शाखाओने अने शाखाओ थी वडी कचेरी ने एक उदाहर अन्स्वरू पापड़े लईए तो RBI छे ए मद्यस्थ बेंक छे ए मद्यस्थ बेंक ने शूंगण मामा आवे तो बेंकोनी बेंक तरीके आखा देश मा जेटली पन बेंको कारिय करी रही छे ए समग्रनु नियंत्राण कोण करे छे RBI करे छे तो ए RBI द्वारा जेते कारिय माटे जुदी-जुदी शाखाओनी बेंकोने पत्र लखवा मा आवता होई बराबर एज रिते स्टेट बेंक ओफ इंडिया छे तो पाछी स्टेट बेंक ओफ इंडिया नुँ वडू मत्थक पणालग जग्या ए होई अने एनी जुदी-जुदी शाखाओ छे बद्धाज शेहरों मा अने गाम मा कारिय करती होई छे तो आ शाखाओ कि स्टेट बेंक द्वारा जे नियम तैयार थायो ए नियम तैनी दरेक शाखाओ सुदी पोंचाडवो चरूरी होई छे कोई पण सुचनाओ छे नोटीस छे ब्राबर तो ए दरेक शाखा सुदी पोंचाडवो चरूरी होई छे एटले सुँग करवाँ आवे छे तो के एमनाद द्वारा छे पत्र वयहवार करवाँ आवतो होई एटले मूख्य कचेरी थी तेनी शाखाओ ने पत्र वयहवार थतो होई ने खणी वखत तेनी पासे शाखाओ पासे जे कामगीरी मंगावाँ rubbish आवी छे एक आमगीरी अंगेनो पत्र एपोतानी मुख्य कचेरी ने लगता होई छे बराबर तो आ रिते छे पत्र वियहवार थतो जुवा मड़े छे ने आंतर विभागी ये पत्र वियहवार कहे छे तो खास याद राखवानू के आंतर विभागी ये पत्र वियहवार छे नोटीस, परिपत्र के मेमोना स्वरुपुमा होई छे जुदा जुदा विभागों वच्चे नो संपर्क मोखेक सुचनों के अन्य संचार मात्यमों द्वारा थतो होई छे आम जटा आंतर विभागी ये पत्रव्यहवार निचेनी जरुर्यात नी द्रश्टी ये महत्वानों छे ब्राबर जुदा जुदा विभागों वच्चे नो संपर्क मोखेक सुचनों के अन्य संचार मात्यमों द्वारा एटले के बेंक चेवा कारिया होई छे तो एग कंप्षि मार्फत्ते जडब थी ठता होई छे अध़वा तो मोबालफों द्वारा टेलीफों द्वारा पण वेच्चार नू कारेया ठए शकतु होई छे कम्पनियों छे तो एक कम्पनियों ना पण तेनी दर्रेक शाखाओना जोडान होई छे, संपरको होई छे, ए रिते थता होई छे, पण पछी गणिक बाबतो एवी होई छे, कि जे मोखिक रिते कही शकाती नथी, तो एना माटे लेखीत पत्रव्यहवार छे, ए करवो जरूर होई छे, तो एनी जरूरियातो आपने जोई ये, अंतर विभागिये पत्रव्यहवार नी जरूरियात, एमा प्रथम छे, पत्रस्वरूपे आपेली माही ती, लांबा समय सुधी चालवी शकाय छे, ना एवा नियमों बाहार पड़े आछे, कि नियमों हवे छेक सुधी र मोकलवा मावे छे, जेथी करीने दर्रेक व्यक्तिवो छे, दर्रेक शाखाओ छे, ए नियमोंने लांबा समय सुधी चालवी शके, पछी माही तीने फाइलिंग करी शकाय, तेमाज बविश्यमा तेनो उप्योग थाई शके, अविकणे वधारे माही ती आशे, मोटी माही ती आशे, विस्तार पूर्वकाफवा मावे लिय आशे, तो पाछी माही तीने छे, साच्वी ने राखवे जरूरी छे, एटले, लेखी थाशे, तो एनू फाइलिंग करी शकाशे, अने भविश्यमा ज्यारे पन जरूर पड़ शे, त्यारे तेनो उप्योग करी शकाशे, क्यारेक अ निच्छनिय के प्रत्यक्ष्रिते संकोच थाई, तेवी माही ती पत्र स्वरूपे नी संकोच जणावी शकाई छे, केटलिक बाबतो एवी छे, के जे प्रत्यक्ष्रिते कही शकाई तेम न थी, बलाबर तेम जणावामा संकोच थतो होई छे, कोई ग्राहको प एटले एनी पासे कई रिते उग्राने करवी अथ्वातो पेडी ना कोई कर्मचारी एवा छे के जेने ए बाबतो केहवा माटेनी बदली थती होई के ने काम पर्थी छूटा करवा मा आवता होई तो आ समय छे एने प्रत्यक स्रीते कही शकाई ने एव गहता संकोच लागतो होई तो ए समय छे ए माहीती पत्रद्वारा रजू था शे तो ए नी संकोच पने जणावी शकाशे पछी छे विबागो के वड़ी कचेरी वच्चे था येल विचारो के माहीती नी आपलेना दस्तावेजी पुरावा तरीके उपियोग था शके छे वे कोई कर्मचारी ने छे बदली करवा मा आवी छे तो ए कर्मचारी ओने छे ए कारी अमाटे बदली था तो ए समय एने बच्चे थैल, विचारों के माहिते ने आपले इटलेके मुख्यक चेरी अने शाख़ाओ वच्चे विभागों वच्चे जे काई विचारों उप्लब्ध थया माहिती रजु थै कोई करार करवा माव्याँ छे तो आकरारों ने सांच्वी शकाई अने तेनेक दस्तावेजी पुरावा तरीके राखी शकाए ए माटे पण आवा पत्रव्यहवार ठता होई छे पची छे जे ते व्यक्तिने लेखितमा संफवामा आवेला कामने कारणे ते पोतानी फरज प्रत्ते सभान बने छे ब्राबर कोई पण व्यक्तिने छे लेखितमा काम संफवामा आवेलू हशे तो ए सभान बन छे ने द्यान मा रहेशे के अने आटलू कारी आटला समयमा पूरू करवानू छे आप्रकार्णू कारिय करवानू छे पछी जे आ उच्छू खर्चार अने वदू असरकारक संजार मा द्याम छे तो आ पत्रव्यहवार लेखित पत्रव्यहवार छे तेमा खर्च पण उच्छो थाई छे अने ते सफळ पण बने छे के उपर की दूएरी ते लेखित मा जो कोई व्यक्तिने काम संफा मा आवेलू हशे तो एकाम प्रत्य सभान बन छे एने एकाम नी काल जी रहे शे एटले आप पत्रव्यहवार छे एके वो छे असरकारक मा द्याम छे जे थी करीने तेनू काम सफळ चाबीत थई शक्छे तो हवे आपत्रव्यहवार ना पहला सवरूफ विशे नी आपणे माहीती मेड व्ये के असरकारक अंतर वीभागी ये पत्रव्यहवार छे एने त्रों सवरूफ मा रजुकरी शकाये नोरिस द्वारा परिकत्र द्वारा के मेमो द्वारा तो वे माँ पुरथम जो ये नोटिस नोटिस नो अर्थ तो व्यापारी पेडी के संस्था माँ काईदा किया के बंधाराणिया अथवा कारिया लेनी मालखा गत बाबतो अने तेमा थता फेरफार तथा तेना अमली करण अंगे कारिया लेना कर्मचारियोंने जान करवा लखातो पत्र एटले नोटिस बराबर तो दंधा के ये एककमो मा के बेडियों मा छे एजारे कोई फेरफारों करवामा आवे छे एनी मालखा गत बाबतो एटले के ना निती नियमोंनु गड़तर करवामा आवे अथवा नियमों मा कोई फेरफार करवामा आवे छे कोई कर्मचारिना काम मा फेरफार करवामा आवे छे तो एनू अमली करण छे जड़प्थी साई ए माटे आ कर्मचारियोंने जान करवामा आटे लखातो पत्र छे जेने शुन केवाई नोटीस तरीके ओडखवा मा आवे छे कर्मचारियोंने नोटीस आपवा मा आवे छे शालामा पण कोई कारिये करम हशे तो विद्यार्थियो अने शिक्षकोने नी जान करवा माटे शुन करवा मा आवशे लेखित नोटीस आपवामा आउशे बेराबर तो आपणशूं छे एक आपणो आंतर विभागिया पत्र विहवारज गणी शकाई छे तो हवे आ नोटीस ना हवे जोईये नोटीस ना हेत्तु ओ एमा प्रथम छे ज्यारे निती विश्यक बाबतोनू संपून पालन न थतु होई त्यारे कर्मचारियोनू त्यान दोरवा जे नियमो नकी थया छे तेनू संपून रिते पालन न थी थतु तो तेवा समय छे ए लेखित नोटीस आपी अने कर्मचारियोने ते नियमो नू पालन करावा माटे कहवा माँ आवे छे पच्छी बिजू छे संजोगो अनुसार करवा मां आवता फेरफारो थी कर्मचारियोंने जान करवा जो कोई फेरफार थया चे कामनी बाबत मां नियमोनी बाबत मां तो एमाटे कर्मचारियोंने जणाववा मांटे लेखित नोटी साफवा मां आवे छे पच्छी क्यारेक कर्मचारी ने नियत क्रम्मा के चोक्कस कारिय पद्धती मुझप काम करवानों आदेशापवा कर्मचारी ने नियत क्रम्मा के नुझे टाइम टेबल आपफवा मा आवेलू छे ए प्रमाने काम करवा माटे अने चोकस कारिय पद्धती थी के कोई नवो कर्मचारी आयो छे तो एने एक काम समझावा माटे दरेक व्यक्तियो कई रिते कारिय करे छे ए मुझप कारिय करवा माटे छे ए आदेश आफवा माँ आवे छे तो ए माटे पण एने लेखी नोटी साफवा माँ आवती होई छे टाइम टेबल तो ए टाइम टेबल छे एने पण आपणे नोटीस तरीके ओड़ खावी शक्किये पछी कामनी प्रगती नो एहवाल कोणे आपफानोरे शे तेनी जान करवा एटले के एना वर्गो एना माध्यमोदर्शाव माव शे के कई व्यक्ति एकारिय करियु छे एनो ए एहवाल तयार थेलो छे ए जेते व्यक्ति एकोना सुधी पहुचाडवा नो छे तो आबधी बाबतोंनी जान करवा माटे पन नोटीस आपफामा आउती होई छे तो नोटीस ने याद राखवा माटे छे ए मेजे तमने उदाहरनो आप्याई उदाहरनो याद राखवा के छाळा मा जरे कोई कारिय और मोचे कोई फेर्फारों छे कोई सुचनों छे ए माटे शीक्षको और विद्या रत ही reasonable ने आचारिय द्वारा लेखित नोटीस आपमा आउती होई अन्ने एज रिते कंपनियोंना वड़ा द्वारा छे एनी हाथनिचे काम कर्ता कर्मचारियों नोटी सापवा मां आवती होई छे। हवे पछी छे आंतर विभागी ये पत्र व्यहवारनों बिजू स्वरूप परिपत्र तो परिपत्र कोने केहवाई। व्यापारी पेडी के संस्थाना व्यवस्था तंत्र ए गडेल आचार सहीतानी माहीती थी। कर्मचारियों ना जूथने वखतो वखत माहीतगार करवाना अभिगम थी लखातो पत्र एटले परिपत्र व्यावारिक अने वहवटी द्रश्टी कोन धरावे छे। संस्थाना तंत्र ए गडेल आचार सहीतानी माहीती थी। कर्मचारियों ना जूथने वखतो वखत माहीतगार करवाना अभिगम थी जे पत्र लखाये छे। तेने परिपत्र वतरिके वडखवामा आवे छे। आपरिपत्र ना कारियों जोईए तो के कर्मचारियों ने तेमना कारियक शेत्र अंगे मार्थ दर्शन आपे छे। कर्मचारिये जे कारिय करवानूं छे तेना अंगेनू मारत दर्शन आपे छे व्यवस्था तंत्र ये लिधेला निणयों ना योग्य अमल अंगे कर्मचारियों नू त्यान दोरे छे आचार सहीता निमाहीती एटले शूं के व्योवस्था तंत्र द्वारा जे आखी कारिय पत्तती गढ़वामा आवी छे जे नितीनीयमों कढ़वामा आविया छे तेने आचार सहीता कहवा एटले एनो परिपत्र गणाई छे पछी कर्मचारियों पासे थी शूं अपेक्षित छे तेना विशे स्पष्टी करण करे छे बराबर के कईयो कर्मचारी केटला प्रकारनू कारिय कर छे एन केटलो छे कारिय केटला समय मा सिध्ध करवानू छे आ अंगेते स्पष्टता करे छे अने कर्मचारियों मा समान्ता जाडवानू कारिय करे छे बद्धाने छे एक सर्खीज नोटीस आपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपप तो परिपत्र कोई एक कर्मचारी ने नहीं, पन कर्मचारीयों ना समूहने सम्भोधी ने लखाये छे। परिपत्र छे एक कोई एक व्यक्ती ने पन आपी शकाये। परिपत्र मा जणावामा आवेली बाबतो, समुहना बधाज सब्भ्योंने एक समान रिते लागू पड़े छे, जे विभागने लखवामा आवियो छे, ए विभागना दर्येक कर्मचारियोंने सर्खो लागू पड़े छे, परिपत्र नुस्वरूप सामान्य रिते अन्य पत्र जेवू होई छे, आम जता तेमा केटलीक वार संब्धन के सुभेश्चा दर्षक समापन दर्षावामा आवियो छे, विभागना वड़ाये लख्यों छे, एटले कर्मचारियोंने संब्धित न करे, तो पंड़ जाले कान के जे समुह माटे लखायों छे, ए समुहने ए पहुचाडवामा आवियो छे, परिपत्र माँ तारिख औने समय खास महत्व तरावे छे, जो कई तारिखे लखायों छे, औने कई आ समय लखाये लों छे, ए खास नौंधू जरूरी छे, जेथी करीने भविश्य माँ छे, जयारे पन जरूर पड़े, को एवा संजोगों भाथाई, तो ए परिपत्र माथी तारिक हने समाई जानी शकाई पछी परिपत्र निश्चीत वर्गना कर्मचारियोंने निती विश्यक निणयोंना अमल तरफ त्यान दोर्वा माटे लखवामा आवे छे ब्राबर निश्चीत वर्गनाइट लेके उत्पादन विभागना कर्मचारियों होई वेचान विभागना कर्मचारियों होई तो ए लोको के जे पन व्यक्तिवो नियमोनु पालन्चारी रिते करता नत्ती अथवा तो कया कया नियमों एमने लागू पड़े छे ए जणावा माटे निश्चीत रिते लखी शकाई छे आम कर्मचारी संचालन अंगे नोटीस अने परिपत्र बन्ने नियत संदर्भ मा माहिती संचार द्वारा कर्मचारियोंने तेमनी जवाबदारी प्रत्ये सबान करे छे छता तेमनी वच्चे निचे प्रमाणे भेद तार्वी शकाई छे बर्याबल बन्ने कारिये श्यूं करे छे तो के कर्मचारियोंने तेमनी जवाबदारी प्रत्ये सबान करता होई छे परन्तु छता पण एमा केट लाग तफावत जोवा माणे छे तो एमा छे नोटीस औने परिपत्र वच्चे नो तफावत जोईए प्रहम छे नोटीस एमा पेलो मुद्दो नोटीस व्यक्ती अथवा समूहने सम्भोधी ने लखवा माँ आवे छे नोटीस छे कोई एक व्यक्ती ने पणापी शकाई अथवा तो आखा जोथ ने पणापी शकाई जरे परिपत्र छे एमोट्टा भागे समूहने सम्भोधी ने ज लखाई छे मा मात्र समूहनो ज समावेश ठाई छे अने नोटीस छे व्यक्ती अने समूहने बन्ने ने सम्भोधी ने लखी शकाई छे પચી છે નઓટীસ દવારા કાઈદાકીએ દરશ્ટીકોન સ્પષ્ટ કરવા માવે आब अधी बाबतों नो तेमा समावेश थतों होई छे पच्छीनों मुद्धों छे नोटीस द्वी मार्गी संचार वियवस्था छे एटले के कर्मचारियों उपरी अधिकारियों ने अने उपरी अधिकारी कर्मचारियों ने नोटीस आपी शके छे बेराबर कर्मचारियो उप्री अधिकारी ने अने उप्री अधिकारी कर्मचारियोने नोटीस आपी शके छे पोताना काम द्वारा जी काई एह वालो रजु थई आछे नकी थई आछे ए एह वालो एने उप्री अधिकारियोने पहुंच आडवाना छे अने उपरी अधिकारियों एछे, क्यू कारिय कोने सोंफ़ानू छे, ए माटे ते पोताना कर्मचारियोंने नोटीस आपता होई छे चारे परिपत्र एक मार्गी संचार वियवस्था छे, तले के मात्र उपरी संचालक वर्ग छे ए तेना हाथ नीचे ना कर्मचारियोंने लखी शके छे, कोई पन कम्पनी नो मालिक, मेनेजर, जुदा जुदा विभाग ना जूथ ने, ए विभाग ने संबोधी ने लखी शके छे पछी विभाग ना कोई व्यक्ति ओछे, एक आय उपरी अधिकारियोंने छे, परिपत्र आपी शकता नथी पछी जे बाबतों माटे नोटीस आपवी होई, ते अंगे परिपत्र पाठवी शकाई ब्राबर नोटीस जे वस्तु माटे आपवी शकाई, ते अंगे ते परिपत्र लखी शके छे पण जे बाबत माटे परिपत्र पाठवा नो होई, ते अंगे नोटीस पाठवी शकाई, नई ये ने काई नोटीस आपी ने जणावी शकाई, नई ब्राबर एटले R रिते तो R हद्टो Nोटीस अने परिपत्र वज्चे नो तफावत इने फरी एक वखत जोई लेए कि व्यक्ती अथ्वा समूने संभोधी ने नोटीस लखाये छे जहरे परिपत्र छे ये मात्र समूने संभोधी ने जिलखाये नोटीस छे काईदा कीए द्रेष्टी कौन स्पेष्ट करे परिपत्र वहिवटी औने व्याहवारिक द्रेष्टी कौन स्पेष्ट करे नोटीस छे एद्वी मार्गी संचार वियवस्ता छे औने परिपत्र एक मार्गी संचार वियवस्ता छे जे बाबत माटे नोटीस आफ़ी होई ते माटे परिपत्र पाठवी शकाई पन परिपत्र माटे काई नोटीस पाठवी शकाई नहीं तो आरी ते बे मार्क माँ पुछाई शके ते वो आ तफा वच्छे नोटीस अने परिपत्र वच्छे तो हवे आ नोटीस अने परिपत्र ने लगता केटलाक नमुनाना पत्रो जोई ये प्रथम आपेलो छे काराण दर्शक नोटीस कैक काराण दर्शावती होई एवी नोटीस आपफाम आवी छे सेयान केमिकलस लिमिटेड कमपनीमा काम करता हर्शिल पटेल तेमना अधिकारी नी रजाली धावीना सतत त्रोण दिवस गेर हाजर रहिया आता सेयान केमिकल्स लिमिटेड वती तेमने कारण दर्शक नोटीस आपतो पत्र लखो के कया कारण उसर छे त्राण दिवस रजाली दी हती अने तेमना जे अधिकारी छे एनी रजाली धाविना ते ओगेर हाजर रहिया छे एटले तेमने कारण आपू जरूरी छे तो लखे छे कोण पत्र सेयान केमिकल्स लिमिटेड ना थी कारी लखे छे एटले सव प्रथाम तो एक कम्पनीनू डाबी बाजु तर फोन नंबर ने इमेल दर्शावा मा आवे छे जमनी बाजु छे एनू एलडरेस दर्शावा मा आवे छे त्यार बाद जेने पत्र लखवा मा आवे ओ छे श्री हर्शिल पटेल अने जेते विबाग ना छे तो के पेकिंग विबाग मा कारिय करे छे एटले एने सम्बोधी अने पत्र लखवा मा आवे ओ छे पच्छी विशय दर्शावानों छे के रजा लिधावी ना गेर हाजर रहवा अंगे खुला सो करवा तो सव प्रथम तेने शू दर्शावू पडशे के कैया त्राण दिवस नी रजावो लिधी छे तेनी तारिख दर्शावी पडशे तो आप तारिख दसमी ओगश्ट थी बारमी ओगश्ट बे हजार सत्तर सुधी सतत त्राण दिवस आपना विभागना अधिकारीनी मंजूरी मेडव्यावी ना गेर हाजर रहिया हता आपनी गेर हाजरीनू कारण चो दिवन सात्मा दर्शावामा नहीं आवे तो आपनी गेर हाजरी शिष्ट भंगनू पगलू गणा शे अने मंजूरी विना गेर हाजर रहवा बदल आपनो ते दिवस नो पगार कापी लेवामा आउशे तेनी नोंध लेशो पविश्यमा आ प्रकारनू गेर सिष्ट भर्यू वर्तन जो आपना द्वारा करवामा आउशे तो तेने नोकरी बंग गणवामा आउशे अने आपे काई नी कर्मचारी नालाबो गुमाववा पडशे तो आएक्षूंध है ना माटे नी नोटीस छे अगाव थी सुचन करवामा आवेलू छे के जे त्राण दिवस नी रजा मुकी अती तेनू मुख्य कारण दर्शावे साच्चू अने साथ दिवस मां जो एकारण नहीं दर्शावे तो एने ए दिवसोनों पगार कापिलेवामा आउशे अने पविश्यमा जो आवू कोई पाण प्रकार नू गेर्शिष्ट बर्यू वर्तन करियू हशे तो एने नोकरी पंग गणवामा आवशे अने ए कर्मचारी नो लाप गुमावा पड़ शे तो आ रिते छे कोई कर्मचारी ये जो कोई भूल करी छे तो ए माटे एने नोटीस आपीशक आई छे तो आ थयो एनो नोटीस नो एक प्रकार के कारण दर्शक नोटीस जणावी छे हवे पचिनू छे स्वेचिक राजीनामा अंगे नी नोटीस स्री जगदीश भावसार तेमनी कंपनी माथी स्वेचिक निवरूती लेवा मांगे छे आ अंगे राजीनामानी नोटीस आपतो पत्र लखो जगदीश भावसार नामनो व्यक्ती छे ए पोते निवरूत्थवा मांगे छे राजीनामू आपवा मांगे छे तो ए माटे नोटीस आपतो पत्र लखे छे ब्रैबर जो उपर श्यूं हतु के अधिकारी छे एक कर्मचारी ने नोटीस लखता आता अहीं कर्मचारी छे एक अधिकारी ने नोटीस लखता तो दरेक पत्र नी जे सव प्रथम अहीं उपर नी तरफ मोबाइल नंबर पछी जगदीश भावसार जे नोटीस लखी रहिया छे तेनू नाम अने सरनामू तेम ज नीचेनी तरफ डाबी बाजू कम्पनी ना मेनेजर नू संभोधन दर्शावामा आवे छे अने तेनो विशेई दर्शावामा आवे छे कि स्वेचिक निवरूती अंगे नी अर्जी मंजूर करवा अंगे हुँ छेल्ला दस वर्शी आपने कम्पनी मां मशीन सुपर्वाईजर तरिके फरज बजावू छू मारा कारियकालना शरू आतना वर्शो आपनी कम्पनी मां सारी रिते पसार करिया ते बदल मने खुब जिसंतोष छे मारा कवटूंदीक अने अंगत कारण सर हुँ स्वेचिक निवरूती लेवा मांगू छू नोकरीनी शरत मुझब स्वेचिक निवरूती लेवा माटे त्रण महिना अगाव जान करवानी होवा थी अर्जीनी तारिक थी त्रण महिना पची मने फरज माथी मुक्त करवा विननती छे मारी नोकरीना वर्षोदर्म्यान एकत्र थैल प्रोविडन्ट फंड ग्रेजुईटी तथा अन्य लापो मने चुकवी आपफानो ओडर करवा विननती छे ब्राबर एने पोते राजी नामू आपफू छे एटले पोते शूं करे छे तो सौथी प्रथाम पोतानी जानकारी आपे छे के कईया विपाग मा कईया होद्दा उपर काम करी रहिया छे त्यार बाद एक या काराणों सरा नोटीस लखी रहिया छे ते जणावे छे ब्राबर अने जे समय एनने काम गीडी पूरी थाई छे ए समय तेने फरज माथी मुक्त करवा मावे अने तेने पोतानों सर्व लाप मली रहे ए प्रकारे ओडर छे ए मंजूर करवानी विननती करे छे तो आरी ते कर्मचारी छे एने पोताना उपरी अधिकारी ने नोटीस लखवानी होई छे तो आछे नोटीस ना प्रकारो होता हवे पछी ना आपना लेक्चर मा आपने परी पत्र ना नमुना ना पत्रो जोईशू ते माज अंतर विभागिय पत्र वियहवार नों त्री जू स्वरूप मेमो विशेनी माहीती मेलावशू झाल